भारत और बांग्लादेश के बीच खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच के दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक बांग्लादेश की पहली पारी एक सौ उनचास रनों पर ही सिमट गई। टीम इंडिया की दूसरी पारी में उसके तीन विकेट खो के इक्यासी रन बना लिए हैं। शुभमन गिल तैंतीस और ऋषभ पंत बारह रन बनाकर क्रीज पर मौजूद हैं, तो वहीं दूसरी पारी में भारत को तीन सौ तेरह रनों की बढ़त मिली है। टीम इंडिया को रोहित और यशस्वी और विराट के रूप में तीन झटके बड़े लगे थे। आपको बता दें कि पहली पारी में भारतीय टीम तीन सौ छिहत्तर रन बनाई थी, जिससे पहले शानदार इस, माफ कीजिएगा, शदमान इस्लाम और जाकिर हसन की सलामी जोड़ी बांग्लादेश की पारी का आगाज करने मैदान पे उतरी, तो भारतीय टीम ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। पहला ओवर जसप्रीत बुमराह ने किया। बुमराह ने पहले ही ओवर में शादमान इस्लाम को बोल्ड कर भारत की झोली में पहला विकेट डाला और भारत को अच्छी शुरुआत दिलाते हुए बांग्लादेश को मात्र एक सौ उनचास रनों पर ही रोक दिया।